हमारे हिस्ट्री बुक्से चत्रपती शिवाजी महाराज missing क्यों कुछ दिनों पेले हमने लोगों से पूचा कि क्या आपके स्कूल बुक्स में आपको चत्रपती शिवाजी महाराज के कॉंट्रिबूशन के बारे में सिखाए गया और आंसर शॉकिंग थे एक लाख लोगों में से 60,000 लोगों ने कहां मॉटाटॉ माराथा एंपार, जो अपने पीक पर कुछ ऐसा दिखता था उसके फाउंडर चात्रपती शिवाजी महाराज के बारे में सिल्बिस में सिर्फ पांच एचे लाइन्स है ये ट्राजिक सिर्फ इसलिए नहीं क्योगि हम एक महान डूलर के रारे में जान नहीं पाते ये ट्राजिक इसलिए भी हैं क्योंकि हम उनके life lessons भी अपने बच्चो से दूर रखते ह countryside मी महाराष्टा मंदिर जिससे आज भी आपको और मुझे फरक पढ था है अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिलती है तो इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए चत्रबती शिवाजी महाराज जब छोटे थे तब उनके पिता शाहजी राजे बोसले विजापूर सल्तनत के जागिरदर चोटे शिवाजी पूने में थे और शाहजी राजे घर से दूर लेकिन उनकी मा ने उन्हें मा के संसकार और पिता का नॉलेज दोनों दिया बचपन से ही रामार्ण महाभारत की स्टोरीज उन्हें सुनाई और उनसे चोटे शिवाजी ने एक एहम बात सीखी भगवान राम खुद काबल थे लेकिन किसी भी सिचुएशन में अकेले नहीं थे वैसे ही महाभारत में पार्णवों का साथ होना ही उन्हें ताकत देता था रामार्ण और महाभारत सिर्फ कहानिया नहीं है उनमें एक राजा को और इस नए यूग में एक लीडर को सीखने जैसा बहुत कुछ और ये सारा नौलेज एक यंग शिवाजी को एक काफी छोटे एज में में स्वाराज was a dream और ये रियालेटी तभी बन सकता था जब ये सफ्मा दूसरों को भी सोने न दे सिर्फ तीस सालों में दस बीस नहीं तीन सो से जाधा खोर्ट्स कैप्चर करना कोई साधरन बात नहीं और ये तभी पॉसिबल हुआ क्योंकि चत्रपती शिवाजी महाराज ने मावर नाम के एक छोटे से रीजिन में अपनी छोटी लेकिन काफी लॉयल फॉज बनाए उनसे दोस्ती बनाए रखने के लिए उनके साथ एक खाली में खाना खाया ताकि उन्हें समझें कि ये सिर्फ राजा नहीं ये हमारे राजा है चत्रपती की लाइफ से ये सीखने जैसा है चत्रपती शिवाजी महाराज को फादर ओफ इंडियन नेवी कहते हैं आज लोग ये तो जानते हैं कि येरोपियन कॉलनाइजर्स ने पूरी दुनिया पर नेवल सुप्रमिस्री के साथ कबजा किया लेकिन हम ये नहीं जानते कि भारत के पांडे और चोला डाइनस्टी भी थे जो शिप बिल्डिंग में येरोपियन से भी आगे थे आज अगर आप इंडोनीशिया ये थाइलेंड में जाएंगे तो रामायान की स्टोरी से इंस्पायर कई टेंपल्स पाएंगे हमारे कल्चर को दूर दूर तक पहुंचाने का क्रेडिट इन साउथ के डाइनस्टीज को जाता है लेकिन 13th सेंचुरी से भारत की नेवल स्टेंथ काफी वीक हो रहे थी जिससे हम व्यापार के लिए अरब्स पर निर्भर होने लगे थे प्लस नेवी से फोकस हटने के विज़े से पोचुगीज और ब्रिटिश इन्मेडर से हमें खत्रा था चत्रपती जानते थे कि खत्रा सिर्फ सल्तनत से नहीं इन कॉलनाइजर्स से भी है इसलिए उन्होंने फिर से भारत की नौ सेना खड़ी historians मानते हैं कि माराथा नेवी में at least 20 बड़े वार्शिप्स हुआ करते थे जिनकी मदद से चत्रपती शिवाजी माराज ने ब्रिटिशों को कौंकन से भगाया था वो एक ऐसे विजनेरी थे जो ब्रिटिशर्स के इंटेंशन को पहचानते थे एक छोटी आर्मी के साथ भी बड़ी लड़ाई या जीतते थे यही विजन अगर दूसरे रूलस भी चत्रपती से पाते तो शायद भारत अंगरेजों का गुलाम ना होता ब्रिटिश हो के डिवाइड एंट रूल की मिसाले आज भी दी जाती है लेकिन चत्रपती की मेथद सच्ची भी थी और ज्यादा एफेक्टिव भी औरंग जेब ने चत्रपती के बारे में खुद कहा था कि 19 साल के लिए मैंने मेरी पूरी ताकत शिवाजी को हराने में लगा दी लेकिन फिर भी उनका राज्य बढ़ता ही रहा जब एक सेना एक पॉपस के साथ लड़ती है तो वो खुद से ज्यादा ताकतवर दुष्वन को भी अपने घुट्नों पर ला सकती है चत्रपती शिवाजी महाराज ने कहा कि हम हमारी धरती पर डर डर कर क्यों जी दूसरों की गुलामी क्यों करें क्या हम खुद को संभालने के लायक नहीं सवाल सिंपल है और उसका जवाब है एक आईडिया स्वराज इसी आईडिया ने आने वाले समय में ब्रिटिश होके अगेंस लड़ने वाले लोकमाने ट्रक से नेताजी सुभाश रंदर बूसता फ्रीडम फाइटर्स को भी इंस्पार के आज के बिजनस होल में कहते हैं स्टार्ट विट वाई आपका पर्पस डूण डिया और अगर ये पर्पस लोगों को इंस्पार करता है तो लोग जुड़ते जाएंगे ये सिंबल फंडा हम चत्रपती शिवाजी महाराज की कहानियों से सीख सकते हैं आपको नहीं लगता ये प्राक्टिकल लेसन से एक यंग एट से ही बच्चों को सिखाये जाने चीए आपको नहीं लगता कि हूँ अच्छे सिटिजन के साथ साथ अच्छे लीडर्स भी बना पाएंगे आज खुशी होती है जब पॉप कल्चर के थरू सीरियल्स, फिल्म्स ये हमारे इस वीडियो जैसे वीडियो के थरू चत्रबती शिवाजी महाराज की कहानिया लोगों तक पहुँच दी लेकिन फिर भी देश में एक ऐसा टुकडा तो है जिनने लगता है कि हमारे इतिहास के बार में गर्व से बात करना यानि लोगों में टॉक्सिक नैशनलिजिम को भरना होता है जो लोग इन सच्ची कहानियों को इतिहास मानने से ही मुकरत है अगर उनके बच्चों को सच्चा इतिहास पढ़ाया जाए तो फिर तो वो बवाली कर देंगे शायद इन डिनायल से भरे बुद्धी जीवियों से बचने के लिए ही हमारे इतिहास में से कुछ बातों को और कुछ लोगों को उमिट किया जाता क्योंकि कोई और रीजिन मेरी समझ के बार ब्रिटिशों ने मेकॉले को भारत धेज कर यही किया था इंग्लिश एजुकेशन के नाम पर हमें हमारे जडों से काटने का काम किया था आज हमें इंजडों से फिर से जुढने की ज़रुत है अगर आप हमारी इन बातों से अगरी करते हैं तो इस मेसेज को और लोगों तक पहुंचाने में हमारी हब कीजे क्यूकि आज हमारे भारत में लीडर्स की कमी और पॉलिटिशंस के भर्मारत जो भारत के भविश्य के बारे में नहीं, भविश्य के elections के बारे में जरूर सूश, जो बाते तो छत्रपती जैसी करते हैं, लेकिन काम और अंजिब जैस, लगटा ए स्टूडेंट से पहले उन्हें ही एक master class की जरूरत है, और शिवजयनती के दिन, ये शुब मेसेज आप त